हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों, क्लास इलेवेंथ केमिस्ट्री में आज का टॉपिक है एल्यूमिनियम क्या है, है ना। एल्यूमिनियम के बारे में थोड़ा सामान्य परिचय, और दोस्तों इसके प्रमुख अयस्क देखेंगे और इनकी अम्ल और क्षार से क्रिया और उपयोग, इतना चीजें चर्चा करेंगे। और एल्यूमिनियम के जो मिश्र धातु हैं दोस्तों, एक छोटा सा वीडियो दो मिनट का अलग से बना दूंगा, ठीक है। उसके मिश्र धातु के संगठन, अवयव और उपयोग, उसको भी एक छोटा सा वीडियो बनाऊंगा। लेकिन अभी आज एल्यूमिनियम के सामान्य परिचय के बारे में समझ लेते हैं दोस्तों। तो एल्यूमिनियम दोस्तों प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता, यह भूपर्पटी का सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला धात्विक तत्व है। मतलब दोस्तों ये अयस्क के रूप में पाया जाता है, ये स्वतंत्र अवस्था में आप पूर्णतः एल्यूमिनियम कहीं भी नहीं पा सकते। ये कहीं ना कहीं कोरेंडम के रूप में, बॉक्साइट के रूप में, फेल्सस्पार के रूप में, इनके रूप में दोस्तों पाया जाता है। अब दोस्तों ये तो सामान्य था, अब देखते हैं अपन प्रमुख अयस्क। तो कोरेंडम, इन फार्मूलों को आपको बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों याद कर लेना है, क्योंकि अभी तक के लिए नहीं, ये ट्वेल्थ तक आपको काम में आने वाला है कि कोरेंडम का सूत्र क्या होता है दोस्तों। तो कोरेंडम का सूत्र होता है A L two O three. Clear? ये फार्मूले बिल्कुल याद कर लेना मेरे भाई, क्योंकि ये फार्मूले ना केवल अभी ये इलेवेंथ क्लास के लिए, ये इसलिए कवर करा रहा हूँ क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में भी आपको काम में आने वाला है। अब यदि डायस्पोर का फार्मूला कहूं तो दोस्तों diaspore A L two O three into H two O होता है डायस्पोर का। क्लियर है? यदि बॉक्साइट का सूत्र कहूं तो दोस्तों A L two O three into two H two O. Clear? तो ये हो गया बॉक्साइट का। सिंगल एच टू है दोस्तों, यहाँ पर देखिए याद करने का तरीका, तरीका कैसे, A L two O three corundum, एक हाइड्रोजन ए, जल के अणु जोड़ दो तो डायस्पोर, दो जल के अणु जोड़ दो तो बॉक्साइट हो गया। अब दोस्तों सिलिकेट, इसको थोड़ा सा फेल्सस्पार है, ये सिलिकेट से संबंधित है। तो दोस्तों feldspar K L S I three O eight, ठीक है, ये है दोस्तों क्या है तो फेल्सस्पार हो गया। Cryolite N A three A L F six, ये दोस्तों क्रायोलाइट है, ठीक है। तो इस प्रकार से corundum, diaspore, bauxite, feldspar, cryolite, दोस्तों इनका जो फार्मूला है ऑब्जेक्टिव टाइप में भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि कोरेंडम का सूत्र क्या है, ठीक है। सही जोड़ी में भी आ जाता है कि बॉक्साइट का सूत्र है, फेल्सस्पार, क्रायोलाइट। तो कोरेंडम इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और साथ में क्रायोलाइट। ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है क्रायोलाइट किसका अयस्क है, तो एल्यूमिनियम का अयस्क है। कोरेंडम किसका अयस्क है, तो किसका अयस्क है दोस्तों, एल्यूमिनियम का अयस्क, अयस्क है। बॉक्साइट किसका अयस्क है, तो एल्यूमिनियम का अयस्क है। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए अपन ने इसको कवर करा दिया, ठीक है। अब दोस्तों देखना है अम्ल के साथ क्रिया, किसकी क्रिया? तो एल्यूमिनियम की क्रिया। तो दोस्तों तनु या सांद्र HCl तनु के साथ भी क्रिया करता है और सांद्र के भी साथ क्रिया कर सकता है, लेकिन दोनों के साथ जब क्रिया करता है दोस्तों तो हाइड्रोजन गैस देता है। किंतु जब तनु H two S O four के साथ क्रिया करता है तो हाइड्रोजन देता है, किंतु सांद्र H two S O four दोस्तों जब क्रिया करता है तो एस ओ टू देता है, सल्फर डाइऑक्साइड। मतलब HCl चाहे तनु या सांद्र हो, दोनों में हाइड्रोजन गैस निकलता है, लेकिन दोस्तों H two S O four में ऐसा नहीं है। H two S O four में तनु के साथ हाइड्रोजन गैस देता है, किंतु सांद्र के साथ सल्फर डाइऑक्साइड उत्पन्न करता है। तो इसकी क्रिया करा दीजिए। तो अपन पहले HCl से करा रहे हैं, एल्यूमिनियम है, इसकी क्रिया HCl, तो चाहे तनु हो सांद्र हो, दोनों का एक समान रिएक्शन होगा। तो बनाएगा दोस्तों एल्यूमिनियम जो है क्लोरीन से क्रिया करके A L C L three बनाता है, क्योंकि एल्यूमिनियम तीन पॉजिटिव होता है, मतलब थ्री पॉजिटिव, इसलिए तीन क्लोरीन जुड़े हुए हैं। साथ में दोस्तों हाइड्रोजन गैस निकलेगा। बैलेंसी तो आसानी से करा सकते हैं, कैसे? हाइड्रोजन यहाँ दो है, ठीक है, और दोस्तों क्लोरीन यहाँ तीन है। तो ये चीज समझना, हाइड्रोजन में और क्लोरीन दोनों साथ बैलेंसी करते हैं, यदि तीन यहाँ गुणा कर दूं तो तीन बैलेंसी नहीं हो सकता, इसलिए तीन दूनी छह का ही मल्टीप्लाई करो। तो दो का मल्टीप्लाई यहाँ कर दो और तीन का मल्टीप्लाई यहाँ कर दो, दो का मल्टीप्लाई यहाँ कर दो। तो इस प्रकार से बैलेंसी कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों HCl से क्रिया करता है तो H2 gas, चाहे तनु हो या सांद्र हो, लेकिन दोस्तों जब तनु H two S O four से क्रिया करता है तो इसमें भी दोस्तों क्या बनाएगा, जो ये बनाएगा aluminium sulphate A L two S O four का होल थ्राइस, और दोस्तों H2 जो है बाहर निकलता है। तीन अणु लेंगे इसमें भी और यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे तीन का, क्योंकि होल थ्राइस है यहाँ पे, और एल्यूमिनियम का दोस्तों मल्टीप्लाई कर देंगे किसका, दो का। ये हो गया दोस्तों आपका तनु के साथ, ये तनु था, यहाँ पर मैं लिख देता हूं तनु, ठीक है। लेकिन सांद्र में ऐसा नहीं होता है, सांद्र में दोस्तों एल्यूमिनियम की क्रिया कराएंगे H two S O four से, तो दोस्तों बनाता क्या है सांद्र में, तो बनाएगा एल्यूमिनियम सल्फेट ही बनाएगा, S O three S O four का होल थ्राइस, इसको ट्वाइस कर दो। साथ में दोस्तों एच टू ओ निकालता है और सल्फर डाइऑक्साइड निकालता है, क्या, सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। तो ये अब बैलेंस ही कराना पड़ेगा आपको। तो देखिए ये थोड़ा सा लंबा बैलेंस ही हो सकता है, तो यहाँ पर दोस्तों सल्फेट तीन, तीन एक चार हो गया, तो चार का मल्टीप्लाई करने में तो आएगा नहीं। एल्यूमिनियम कितने यहाँ पे दो, तो दो का मल्टीप्लाई यहाँ कर देते हैं, एल्यूमिनियम तो क्लियर हो गया। अब दोस्तों यहाँ यदि बात करें ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन कितने हो चुके हैं यहाँ पे, तो यहाँ पर दो एक तीन है, ठीक है, और यहीं से लेना है दोस्तों सल्फर, तो तीन सल्फर यहाँ, एक सल्फर तो यहाँ डेफिनेट, चार सल्फर हो गए, तो चार का मल्टीप्लाई तो करना ही पड़ेगा, लेकिन चार में आएगा नहीं क्योंकि दोस्तों हाइड्रोजन की वैलेंसी नहीं हो पाएगी।
चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, हाइड्रोजन का तो हो जाएगा, लेकिन ऑक्सीजन का वैलेंसी नहीं हो पाएगा। इसलिए दोस्तों चार की जगह हम छह का मल्टीप्लाई करते हैं। तब यहाँ पर छह का मल्टीप्लाई कर दें और यहाँ तीन हो गए, तीन यहाँ मल्टीप्लाई कर दें। इस प्रकार से आपका बैलेंसी कंप्लीट हो गया। तो अम्ल के साथ क्रिया करता है, ठीक है? तो अम्ल के साथ क्रिया करके दोस्तों, जैसे HCl के साथ क्रिया करता है तो H2 निकालता है। H2SO4 यदि तनु है तो H2 निकालेगा, लेकिन दोस्तों यदि H2SO4 सांद्र है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सांद्र। तो जब दोस्तों सांद्र होता है तब वो सल्फ़र डाइऑक्साइड, ठीक है, उत्पन्न करता है। ये हो गया दोस्तों अम्ल के साथ क्रिया। अब मैं क्षार के साथ क्रिया करा देता हूँ। तो दोस्तों जब क्षार के साथ, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड या KOH, potassium hydroxide के गर्म विलयन में घुलकर दोस्तों मेटा एल्यूमिनेट बनाता है और हाइड्रोजन गैस निकलती है। मतलब एल्यूमिनियम जो होता है दोस्तों क्षार से क्रिया करके मेटा एल्यूमिनेट बनाता है। जैसे आप पहले एल्यूमिनियम की क्रिया करा दो किसके साथ, NaOH के साथ। ये दोस्तों विलयन में मतलब NaOH H2O में मिला हुआ है, क्लियर। तो दोस्तों एल्यूमिनेट बनाएगा। सोडियम मेटा एल्यूमिनेट क्या होता है, Na A L O two. यहाँ पर दोस्तों बैलेंसी करानी है तो ऑक्सीजन तो हो गई, लेकिन हाइड्रोजन गैस बाहर निकलता है। हाइड्रोजन गैस बाहर निकल गया दोस्तों, बैलेंसी कराना है। ऑक्सीजन की बैलेंसी दो दो क्लियर है। सोडियम यहाँ पर हाइड्रोजन की बैलेंसी सही नहीं हो रही है। देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन आपके पास है, तो एक काम करते हैं, दो का मल्टीप्लाई यहाँ करते हैं, ठीक है। जब दो का मल्टीप्लाई यहाँ हो गया मेरे भाई, तो दो का मल्टीप्लाई यहाँ करना पड़ेगा, दो का मल्टीप्लाई यहाँ और दो का मल्टीप्लाई यहाँ। हाइड्रोजन कितने हो गए, दो दो छह, दो चार छह, तो यहाँ तीन का मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये बन गया दोस्तों सोडियम मेटा एल्यूमिनेट है, ये है सोडियम मेटा एल्यूमिनेट। इसकी जगह हम के ओ एच लेते, के ओ एच तो वही बनाता। एल्यूमिनियम के दो अणु ले लो, दो अणु के ओ एच के ले लो, दो अणु एच टू ओ के ले लो, तो दोस्तों के ए एल ओ टू मतलब पोटेशियम मेटा एल्यूमिनेट, दो अणु और तीन एच टू, तो ये पोटेशियम मेटा एल्यूमिनेट बन गया। तो क्षार के साथ भी क्रिया करता है एल्यूमिनियम और दोस्तों अम्ल के साथ भी क्रिया करता है। तो ये अपना क्लियर हो गया। अब इस, इसके उपयोग भी देखना है तो थोड़ा सा यदि इसका स्क्रीनशॉट आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, जो भी मैंने तैयार किया है। इसके बाद अयस्क के स्क्रीनशॉट ले लो। इसके बाद अम्ल के साथ जो क्रिया मैंने कराया, ठीक है, ये हो गया दोस्तों। इसके बाद क्षार, तो आशा करता हूं इसे आप लोग ले लिए होंगे स्क्रीनशॉट। अब दोस्तों उपयोग फटाफट देख लेते हैं अपन। तो एल्यूमिनियम के उपयोग दोस्तों, पहला नंबर है बर्तन बनाने में, ये नॉर्मल है यार, आपके दैनिक जीवन में उपयोगी है, देख सकते हैं। विद्युत तार बनाने में आप लोग देखते होंगे तार बनाने में किया जाता है। एल्यूमिनियम की जो पन्नी होती है उसे सिगरेट तथा फोटोग्राफी की फिल्मों को लपेटने में काम आती है। मिश्र धातु के निर्माण में किया जाता है। एल्यूमिनियम पाउडर तथा पेंट बनाने में किया जाता है।
दोस्तों जो इनके मिश्र धातु होते हैं ना, वो हल्के और कठोर होते हैं। तो इनका उपयोग अपन मोटरसाइकिल, जहाज, वायुयान, अनेक प्रकार की मशीनों में पुर्जे बनाने में भी करते हैं, क्योंकि इनका जो मिश्र धातु होता है ना, बिल्कुल बहुत हल्का होता है, ठीक है, और कठोर भी होता है। इसीलिए मोटरसाइकिल में इसका और जहाज में प्रयोग करते हैं, वायुयान में प्रयोग करते हैं। अब दोस्तों एक चीज और है, एल्यूमिनियम जो चूर्ण होता है ना और आयरन ऑक्साइड का मिश्रण, उसे थर्माइट मिश्रण कहते हैं दोस्तों, उसको लोहे जोड़ने के काम में आता है। मतलब यदि दो लोहे को जोड़ना है दोस्तों, तो जो एल्यूमिनियम चूर्ण होता है, आयरन ऑक्साइड का जो मिश्रण होता है, उन दोनों का उपयोग हम थर्माइट मिश्रण कहते हैं और उन दोनों का उपयोग हम करते हैं लोहे जोड़ने में, ठीक है। और दोस्तों कई प्रकार के हैं, जैसे क्रोमियम के निष्कर्षण में, मैंगनीज के निष्कर्षण में, सिलिकॉन के निष्कर्षण में हम एल्यूमिनियम का प्रयोग करते हैं। तो ये आपका उपयोग हो गया, कम से कम तीन से चार बनने चाहिए, बेसिक चीजें हैं। एक वीडियो में लाऊँगा दोस्तों जो एल्यूमिनियम के मिश्र धातु बताऊँगा, पाँच मिश्र धातु बताऊँगा, और पाँचों मिश्र धातु में दोस्तों जितने भी संगठन होंगे, उपयोग होंगे, उसको भी चर्चा कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपका जो ये इलेवन चैप्टर चल रहा है, इसके पार्ट ए चल रहा है, इसके बाद पार्ट बी जो होगा दोस्तों उसको भी कंप्लीट करा दूँगा, ठीक है। तो फिर चलते हैं दोस्तों, अच्छा लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।